Hey, hello everyone, welcome to Sakshi's Vidya Sadhna. Vocab Vidya series का पार्ट फोर कर रहे हैं आज, तो चलिए स्टार्ट करें इसको विदाउट वेस्टिंग टाइम। पहला शब्द है अधीर। अगर बोला जाए स्पीच, पार्ट्स ऑफ स्पीच में ये वर्ब की तरह काम करता है, ये एक क्रिया है। और आगे देख लेते हैं इसका मीनिंग क्या होता है। Believe in and follow the practices of, मतलब आप कह सकते हैं अधीर का मतलब होता है पालन करना, किसी चीज़ को फॉलो करना। सिनोनिम्स हो सकते हैं, सिनोनिम हो सकता है इसका स्टिक या कोहियर, और एंटोनिम हो सकता है सेपरेट या अपार्ट, अलग होना। ठीक है, स्टिक करना, अगर मान लो किसी चीज़ का, इसके दो तरह से मीनिंग आप कह सकते हैं। फॉलो करना एक वे हो गया इसका मीनिंग का फॉलो करना, और दूसरा दृढ़, दृढ़ रहना। ठीक है, कहते हैं ना दृढ़ विश, विश्वास होना, और स्टिक रहना यानी चिपक जाना किसी चीज़ पे, लगातार कॉन्स्टेंटली उसी पे ही रहना, अड़े रहना कह सकते हैं, स्टिक रहना। तो आपने एक वर्ड सुना होगा एडहेसिव, आप गूगल करके देखिएगा एडहेसिव। ये जो वर्ड है जनरली हम बोलते हैं जब हमको गोंद या गम, ग्लू इस तरह की चीज़ चाहिए रहती है, क्योंकि वो भी बहुत चिपचिपी होती हैं, वो स्टिक कर जाती हैं, और वो वर्ड भी इसी तरीके से बना है एडहेसिव। इतना सेम रहता है, आगे ऐसा ही भी और लग जाता है और चिपका रहता है, एक साथ रहता है, स्टिक हो जाता है। और जो चीज़ फिर स्टिक ना हो तो उसके लिए एंटोनिम हम एज अ सेपरेट और अपार्ट यूज़ करेंगे। नेक्स्ट सेकंड वर्ड जो हमारा है ये है डेवास्टेट। जी हाँ, इसको डेवास्टेट बोलते हैं, यानी कि बर्बाद कर देना। वर्ब है ये, क्योंकि आप बर्बाद कर रहे हैं तो ये एक क्रिया है, वर्ब। मीनिंग है cause someone severe and overwhelming shock और ग्रीफ, मतलब किसी को काफ़ी खतरनाक आप झटका दे दो, उसको दुख पहुंचा दो, बर्बाद कर दो, डेवास्टेट कर दो। सिनोनिम है डिस्ट्रॉयड। आप किसी को बर्बाद करोगे तो उसको डेवास्टेट कह सकते हैं और डिस्ट्रॉय करना भी कह सकते हैं। अब अगर आप इसको ऑपोजिट बोलो यानी एंटोनिम बोलो, तो किसी को बर्बाद नहीं कर रहे हो, उसको संभाल के रख रहे हो, तो हम बोल सकते हैं प्रिजर्व करना। तो ये इसके सिनोनिम सॉरी एंटोनिम हो सकता है।
थर्ड वर्ड है आपका फ्लॉ। पार्ट ऑफ स्पीच में ये एक नाउन है। फ्लॉ का मतलब होता है जैसे कोई एक मार्क हो या कोई इम्परफेक्शन, कोई गलती, कोई मिस्टेक, कोई एरर, या कोई हिंदी में कह सकते हैं त्रुटि, ठीक है, कोई भी। और हम अगर सिमिलर वर्ड देखें तो हम लिख सकते हैं डिफेक्ट होना, फॉल्ट होना, कोई मिस्टेक होना, ये सब फ्लॉ में आता है। आपने कई बार न्यूज़ में न्यूज़ में नहीं, कई बार आपने डांस शोज में ऐसा सुना होगा, mostly it is a flawless performance, flawless, ठीक है। इसके आगे बस क्या लगा लेते हैं, L E S S, L E S S, ठीक है। फ्लॉलेस परफॉर्मेंस का मतलब क्या हुआ? मतलब ऐसी परफॉर्मेंस जिसमें कोई भी गलती नहीं है, परफेक्ट है एकदम। यहाँ पर हमने बात करी है कि ये फ्लॉ का मतलब होता है इम्परफेक्शन, कोई परफेक्शन नहीं है, और फ्लॉलेस है कि बिल्कुल परफेक्ट है। तो अगर आपसे कोई ऑपोजिट पूछे फ्लॉ का तो फ्लॉलेस बोल दीजिएगा, वेरी सिंपल। जैसे परफेक्ट का इम्परफेक्शन, वैसे ही फ्लॉ का फ्लॉलेस हो जाएगा। Very simple and easy to remember. Distress, distress part of speech में देखा जाए कि एक नाउन है, संज्ञा। मीनिंग होता है एक्सट्रीम एंजाइटी, सॉरो और पेन, काफी ज्यादा दुखी होना, निराश होना, पीड़ा होना, किसी भी प्रकार की सफरिंग होना डिस्ट्रेस कहलाता है। रिटेलिएशन पार्ट ऑफ स्पीच में देखा जाए तो ये एक नाउन है। इसकी मीनिंग दो प्रकार से हम देख सकते हैं। The action of returning a military attack और we can say counter attack. तो मोस्टली जो यूज़ किया जाता है ये बाय आर्मी, जब हम न्यूज़ में देखते हैं या आप हिस्ट्री जब पढ़ेंगे नाइन टेंथ में वर्ल्ड वार या कभी भी, तो उनमें ज़्यादातर जब आर्मी की बात आती है, क्योंकि काफ़ी लड़ाइयाँ हुई हैं, तो रिटेलिएशन वर्ड का या रिटेलिएटेड कुछ इस तरीके के वर्ड्स आपको सुनने मिलते हैं। तो आगे से आप याद रखेंगे क्योंकि मैं अब आपको यहाँ समझा रही हूँ। तो जो मान लीजिए जैसे पाकिस्तान है, उसको उंगली करने की काफ़ी आदत है, फालतू में आता है और कुछ भी कुछ भी लड़ाई करना स्टार्ट करता है। तो हम पहले से किसी को छेड़ते नहीं हैं, हम इंडियंस पहले से छेड़ते नहीं हैं, और फिर कभी हमें कोई छेड़ते तो फिर हम उसे छोड़ते नहीं हैं। तो हम हमारी जो आर्मी है वो रिटेलिएट करती है, ईंट का जवाब पत्थर से देती है फिर पाकिस्तान को, तो उसको हम रिटेलिएशन कह सकते हैं। सेकेंड है the action of harming someone because they have harmed oneself, ये भी सेम बात हो गई।
बट दूसरे सेंस में कि अगर आप पहले से कुछ नहीं कह रहे बट आपसे किसी ने कुछ कह दिया तो फिर आप उसको छोड़ोगे भी नहीं, उसको हार्म करने की कोशिश करोगे या उसको सबक सिखा रहे हो, उसको आप रिटेलिएशन कह सकते हैं। तो इसका जो सिमिलर वर्ड हो जाएगा, सिनोनिम हो जाएगा, वो रिवेंज हो जाएगा, बदला लेना। क्योंकि आप रिवेंज तो तभी लोगे ना जब पहले आपके साथ किसी ने गलत किया होगा, तभी ना आप अपना बदला लोगे। या फिर किसी को पनिश करना, क्योंकि उसने पहले आपके साथ कुछ गलत किया तो अब आप उसको एक पनिशमेंट दे रहे हो, रिटेलिएट कर रहे हो। और अगर आप इसका एंटोनिम देखें, ऑपोजिट देखना चाहें तो भाई आप बहुत ज़्यादा महान बनना चाहते हो, आपने उसको छोड़ दिया, मर्सी यानी दया दिखा दी, फॉरगिवनेस कर दिया, दया दिखा दी, भैया मैं तो बहुत महान हूँ, संत आदमी हूँ, कोई बात नहीं, गलती हो गई, आइंदा से मत करना, ठीक है। तो आपने मर्सी दिखा दी। तो ये हो गया रिटेलिएशन का एंटोनिम। बट कुछ लोग ऐसे होते हैं कि मर्सी दिखाने से भी मानते नहीं है, तो हमको क्या करना पड़ता है, रिटेलिएशन ही करना पड़ता है। ओके, तो कमेंट में बताना कैसा लगा आपको ये वीडियो, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए और I hope आपको पसंद तो आया ही होगा। मैंने काफ़ी मेहनत करके ये वर्ड्स चुने हैं, वही वर्ड्स चुन रही हूँ जो आपको आजकल की लाइफ में जो आपको यूज़ होने चाहिए और जो आपके सब्जेक्ट रिलेटेड भी होने चाहिए, जो आपके इंग्लिश में या फिर आपकी हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, कहीं भी इन वर्ड्स का यूज़ हो। मैंने ऐसे ही वर्ड्स चुने हैं vocab विद्या सीरीज़ के लिए, तो आप निराश नहीं होंगे। अगर अब तक आपने ये वर्ड्स नहीं सुने तो आने वाले टाइम में आप ये वर्ड्स ज़रूर सुनेंगे, इसलिए नोट्स बना लीजिए इन वर्ड्स का और इनको याद करिए। इसीलिए मैं काफ़ी छोटी छोटी वीडियो बनाती हूँ ताकि फाइव वर्ड्स आप इजीली याद कर सकते हैं, और गैप भी दे देती हूँ वीडियो डालने में, तब तक आप इन्हें याद कर लिया करो, ठीक है। Thanks for watching and do like and share, subscribe to my channel, that is Sakshi's Vidya Sadhna.